आजकल लोग अपने घरों में पौधे लगा रहे हैं ताकि अपने घर की सुंदरता को बढ़ा सकें और जब भी वे बाहर बालकनी में आकर बैठें तो उन्हें शांति का एहसास हो सके। तो चलिए बात करते हैं हम ऐसे ही चमत्कारी पौधों की जो दिन रात ऑक्सीजन देकर जहरीली हवाओं से तो निपटते ही हैं, साथ ही हमारे घर की सुंदरता में भी चार चांद लगा देते हैं। ऐसे ऑक्सीजन देने वाले पेड़ पौधों की आज हम बात करेंगे, तो इन्हें चमत्कारी पौधे कहना गलत नहीं होगा। तो आगे बढ़ने से पहले जान लीजिए, मैं हूं Rupinder Kaur और हाजिर हूं मैं अपनी बातें लेकर। और आज हम बात करने वाले हैं ऑक्सीजन देने वाले चमत्कारी पेड़ और पौधों की। नंबर 6, snake plant और सांसेवेरिया। हिंदी में इस प्लांट को नाग पौधा कहा जाता है। यह एक मजबूत लंबी चौड़ी पत्तियों वाला पौधा होता है। इसके पत्ते ऊपर की तरफ बढ़ते हैं। इन पौधों की पत्तियां थोड़ी जहरीली होती है, इसलिए बच्चों की पहुंच से दूर रखना चाहिए। इन पौधों को बढ़ने के लिए कम पानी और कम धूप वाली जगह की ज़रूरत पड़ती है। ये हवा की गुणवत्ता को सुधारता है, रात में भी हवा को फिल्टर करके ऑक्सीजन छोड़ता है, जहरीले प्रदूषकों को हटाता है, कार्बन डाइऑक्साइड, बेंजीन, जाइलिन सहित कैंसर पैदा करने वाले प्रदूषकों को अवशोषित करता है। एयर एलर्जी के खिलाफ एक प्रभावी बचाव के रूप में भी काम करता है। Number 7, money plant. Hindi में इसे money plant या पैसों का पेड़ कहा जाता है। फ्रेंड्स, एक बात मैं आपको बता दूं, इस पौधे पर, money plant पर सच के पैसे नहीं लगे होते। पैसे तो हमें और आपको मेहनत करके ही कमाने पड़ेंगे। हाँ, ऐसा माना जाता है कि money plant को घर में लगाने से घर में धन समृद्धि बनी रहती है। यह एक तरह की बेल होती है जो हमेशा हरी भरी रहती है। अगर हम इसे समय समय पर पानी देते रहेंगे और सेमी शेडेड लोकेशन पर हम गमले में इस पौधे को लगाएंगे या फिर हैंगिंग बास्केट में भी लगाएंगे तो ये हमेशा हरी भरी रहेगी और इसका हरा रंग जो है आंखों को हमेशा ही सुकून देता है। ये इस प्लांट की पत्तियां घर के सारे टॉक्सिन को ख़त्म कर देती हैं। हवा में मौजूद टॉक्सिन जैसे टॉलिन, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को बाहर करके हवा में नमी और ऑक्सीजन को बनाए रखती है। Number 8, bamboo plant. Hindi में इसे बांस का पौधा कहा जाता है। यह पौधा भी 24 घंटे ऑक्सीजन देता है, पर्यावरण को साफ रखता है और नेचुरल एयर प्यूरीफायर का काम करता है। इस पौधे को बढ़ने के लिए कम धूप की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन समय समय पर पानी देना ज़रूरी है। मिट्टी में थोड़ी रेत मिलाकर ही गमले में इस पौधे को ग्रो किया जाता है और जो है मिट्टी को सूखने ना दे, उसे समय समय पर पानी देते रहे। नमी की ज़रूरत बहुत पड़ती है इस पौधे को।
तो इसे सूखने ना दें। नंबर 9 arecca palm, और इसे butterfly palm के नाम से भी जाना जाता है। लंबी पंखरूपी पत्तियों के कारण ही इसे butterfly palm कहा जाता है। इस पौधे को सीधी सूरज की रोशनी ना दें। सुबह की 1-2 घंटे की सूरज की रोशनी से ही इसका काम चल जाता है। बाद में दिन भर की जो तेज़ धूप होती है उससे इस पौधे को बचाएं। यह पौधा जो है सजावटी पौधे के रूप में जाना जाता है। इस पौधे को लगभग हफ्ते में बस एक बार ही पानी दे, इसका काम चल जाएगा। एयर कंडीशनर चलने की वजह से कमरे की हवा में नमी की मात्रा कम हो जाती है। यह पौधा इस कमी को दूर करता है, नमी की मात्रा बढ़ाता है और फेफड़ों को नुकसान पहुंचाने वाली गैसों जैसे carbon monoxide, formaldehyde, xylene, toluene, nitrogen dioxide और ओजोन जैसी गैसों को सोख लेता है और हवा में से सूक्ष्म कणों को जैसे गंदगी के छोटे छोटे कणों को दूर करके हवा को शुद्ध बनाता है। नंबर 10 piece Lily, Hindi में इसे शांति का पौधा कहा जाता है। यह एक कॉमन हाउस प्लांट है। इनमें गहरे हरे रंग के पत्ते और सफ़ेद फूल होते हैं। यह पौधा दिखने में तो बहुत ही प्यारा लगता है, साथ ही ये ज़्यादा बड़ा भी नहीं होता। इसी वजह से इस पौधे को ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत नहीं होती। हाँ, एक बात का ध्यान रखें कि इस पौधे को डायरेक्ट रोशनी में नहीं रखना है, इनडायरेक्ट सनलाइट से ही इसका काम चल जाएगा, वरना तो ये पौधा सूख जाएगा और मर जाएगा। piece Lily का पौधा घर में लगाने से यह घर की हवा को तो शुद्ध करता ही है, साथ ही कई प्रकार की बीमारियां भी दूर करता है। दमा से पीड़ित लोगों के लिए बेडरूम में लगाना इस पौधे को काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। तो ये थे oxygen giving plants. वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। Thank you.